दोस्तों YouTube से पैसे कैसे कमाते हैं कंप्लीट इसी वीडियो में जानेंगे। आप एक स्टूडेंट हैं, हाउसवाइफ हैं या फिर एक ऐसे इंसान हैं जो एक प्लेटफॉर्म ढूंढ रहे हैं जिससे आप पैसे जनरेट कर सकें, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि YouTube भी एक बहुत ही पॉपुलर प्लेटफॉर्म है जिससे लाखों लोग पैसे जनरेट कर रहे हैं, करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे, शुरू से लेके लास्ट तक सारी चीज़ें बताएंगे कि YouTube से पैसे कैसे कमाए जाते हैं, अकाउंट बनाने से लेकर बैंक अकाउंट में पैसे कैसे आते हैं, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट आप देखिए, बिल्कुल भी मिस मत करिए, स्किप मत करिए, ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ज्ञान का संचार हो सके। तो पहले हम आपको बता देते हैं कि YouTube पर चैनल कैसे बनाते हैं। दोस्तों YouTube पर चैनल बनाने के लिए बस आपको एक जीमेल आईडी की ज़रूरत पड़ती है और जब आप अपना मोबाइल सेटअप करते हैं तो आप अपने मोबाइल में जीमेल आईडी डालते ही हैं। फिर भी अगर आपके मोबाइल में जीमेल आईडी नहीं है तो आप एक जीमेल आईडी बना लीजिए और उसे अपने मोबाइल में लॉगिन कर लीजिए। इसके बाद बस 10 सेकंड में आपका YouTube channel बन के तैयार हो जाएगा। चैनल बनाने के लिए आप अपने मोबाइल के YouTube एप्लीकेशन में चले जाइए, वहां पर राइट कॉर्नर में प्रोफाइल के आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए, उसमें your channel को सिलेक्ट कर दीजिए, अपने चैनल का नाम डालिए और क्रिएट चैनल पर क्लिक कर दीजिए। बस आपका चैनल बन के तैयार हो जाएगा। इसमें बस 10 सेकंड का टाइम लगता है। अब आपका चैनल बन के तैयार हो गया। अब आप YouTube पर काम कर सकते हैं। YouTube पर काम करने के लिए आपको सबसे पहले अपने YouTube वीडियो की कैटेगरी चूज करना पड़ेगी। आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि हम कौन से टॉपिक पे वीडियो बनाएं, हम कौन सी कैटेगरी में वीडियो बनाएं। तो चलिए सीखते हैं how to select category for a YouTube channel. देखिए, मैं यहाँ पे यही सजेस्ट करूँगा कि जो भी आपका इंटरेस्ट है या फिर जिस भी फील्ड में आप काम करते हैं, आपको उसी फील्ड में वीडियो बनाना है, उसी फील्ड से रिलेटेड वीडियो बनाना है। मान लो आप एक स्टूडेंट हैं तो स्टडी से रिलेटेड आप वीडियो बना सकते हैं, जैसे कि मैथ की शॉर्ट ट्रिक्स दे सकते हैं, रीजनिंग के वीडियो दे सकते हैं, पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट की वीडियो बना सकते हैं, पर्टिकुलर क्लास के लिए वीडियो बना सकते हैं। सेकंड एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए आप हाउस वाइफ हैं तो आप कुकिंग के वीडियो बना सकते हैं। ऐसे ही अपने इंटरेस्ट के अनुसार, अपने फील्ड के अनुसार आपको कैटेगरी चूज कर लेनी है और उसी से रिलेटेड वीडियो बनाना स्टार्ट करना है। अब आपका चैनल बन गया, कैटेगरी सेलेक्ट हो गई, अब आपको अपना पहला वीडियो शूट करना है। तो चलिए सीखते हैं how to shoot for YouTube. दोस्तों यहाँ पे दो कंडीशन हो सकती हैं कि आप एक तो अपना फेस दिखा के वीडियो बनाते हैं और एक बिना फेस दिखाए वीडियो बना सकते हैं, क्योंकि अपने अपने रीजन होते हैं, कोई फेस दिखा सकता है, कोई नहीं दिखा सकता, तो दोनों कंडीशन में आप कंटेंट बना सकते हैं। आप फेस दिखा के वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल को एक जगह फिक्स कर दीजिए और उसके सामने अपना कंटेंट, अपना वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए। और अगर फेस नहीं दिखाना है तो आप जो काम कर रहे हैं बस उसको ही दिखाते रहिए और उसको समझाते रहिए, तो दोनों कंडीशन में आपका काम हो जाएगा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब आपका वीडियो शूट हो जाएगा तो आपको एक अच्छे एडिटर की ज़रूरत पड़ेगी। जब आप वीडियो शूट करते हैं तो बीच में कुछ गलत मुंह से निकल जाता है, बीच में आप रुक जाते हैं, तो वो वीडियो का पार्ट काटने के लिए आपको एक एडिटर एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत सारे एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएंगे। मैं जो यूज करता हूँ वो काइन मास्टर यूज करता हूँ। काइन मास्टर पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने ये भी बताया है कि आप काइन मास्टर को कहाँ से डाउनलोड करेंगे तो वाटरमार्क नहीं आएगा, तो आप उस वीडियो पर जाके काइन मास्टर को चलाना भी सीख सकते हैं। अब आपकी वीडियो एडिट हो गई। अब बारी आती है कि आप YouTube पर अपलोड कैसे करें। तो चलिए सीखते हैं YouTube पर वीडियो को कैसे अपलोड करें। YouTube पर वीडियो अपलोड करने के लिए आपको अपने YouTube एप्लीकेशन में जाना होगा। नीचे प्लस का आइकॉन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके अपलोड अ वीडियो पे आपको टैप कर देना है। जैसे ही टैप करेंगे तो आपकी गैलरी खुल जाएगी। गैलरी में से आपको वीडियो सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपने एडिट करके रखा था। इसके बाद अपलोड पे क्लिक कर दीजिए, आपका वीडियो अपलोड होने लगेगा। YouTube वीडियो को मैनेज करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसको हम वाई टी स्टूडियो कहते हैं। इस एप्लीकेशन से आप अपने वीडियो में थंबनेल लगा सकते हैं, वीडियो में टाइटल डाल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं और टैग लगा सकते हैं। ये सब चीज़ें क्या होती हैं आपको नहीं पता तो आप मुझे कमेंट में बताइए, मैं अगली किसी वीडियो में कवर कर दूंगा। अब मोस्ट इम्पोर्टेंट बात कर लेते हैं कि YouTube से पैसे कैसे कमाते हैं। तो YouTube से पैसे कमाने के लिए आपको अपने चैनल को मोनेटाइज करना होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये मोनेटाइज क्या होता है। इसको समझने के लिए आपको ये समझना होगा कि यूट्यूब पैसे कहाँ से कमाता है। तो आप जो यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं उस वीडियो पर आप देखते होंगे कि बीच-बीच में ऐड चलते हैं, किसी कंपनी के ऐड चलाए जाते हैं। ये जो ऐड चलते हैं ये एक पेड सर्विस होती है, यानी कि आपके वीडियो पे अगर ऐड चल रहे हैं तो YouTube इनका पैसा ले रहा है, उन कंपनियों से पैसा ले रहा है जिनके ये ऐड होते हैं। अब चूंकि आपके वीडियो पर ये ऐड चल रहा है तो YouTube कुछ हिस्सा आपको दे देता है, कुछ हिस्सा खुद रख लेता है, क्योंकि उसका प्लेटफॉर्म है, आपका वीडियो है, तो रेवेन्यू जो है शेयर हो जाता है। फॉर एग्जांपल, एक कंपनी है जोमेटो, उसने सौ रुपये की एडवर्टाइजमेंट YouTube पर करी और YouTube ने आपके वीडियो पर ऐड लगा दिया। अब क्या होगा कि आपके वीडियो पर ये ऐड लगा है तो आपको 55% रेवेन्यू चला जाएगा, YouTube के पास 45% रेवेन्यू चला जाएगा। यानी कि आपके पास 55 रुपए आ गए, YouTube ने 45 रुपए रख लिए। ये चीज़ें लार्ज स्केल पर की जाती हैं, 55 लाख भी हो सकते हैं, 55 करोड़ भी हो सकते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि YouTube पैसे कैसे कमाता है। अब हम ये समझते हैं कि आप अपना चैनल मोनेटाइज कैसे करेंगे। आपने अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर दिए, मोनेटाइजेशन क्या होता है ये भी समझ लिया, लेकिन आपको अपने चैनल को मोनेटाइज करने के लिए YouTube के कुछ क्राइटेरिया पूरे करने होंगे। ये क्राइटेरिया YouTube ने इसलिए रखे हैं क्योंकि YouTube पर कोई स्पैम ना कर सके। अभी फ़िलहाल YouTube पर चार क्राइटेरिया हैं, जिसमें पहला है कि आपके पास 1000 सब्सक्राइबर होना चाहिए, 4000 घंटे का वॉच टाइम होना चाहिए, कोई भी एक्टिव कम्युनिटी स्ट्राइक नहीं होना चाहिए और टू स्टेप वेरिफिकेशन होना चाहिए। और जो 4000 घंटे वॉच टाइम और 1000 सब्सक्राइबर हैं, ये पिछले एक साल के अंदर आपके होना चाहिए। यानी कि पिछले एक साल में काउंट किया जाएगा कि आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर आए कि नहीं, 4000 घंटे आए कि नहीं, ये दोनों चीज़ें काउंट होंगी। मान लीजिए सारे क्राइटेरिया आपने पूरे कर लिए, आपका चैनल मोनेटाइज हो गया। अब आप YouTube से पैसे कैसे मंगवाएंगे, अपने बैंक अकाउंट में पैसे कैसे मंगवाएंगे? देखिए, आपको पता ही होगा कि YouTube गूगल का ब्रांड है, ऐसे ही एडसेंस भी एक गूगल का प्रोडक्ट है जो कि YouTube के सारे पे आउट करता है। जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो आपको इस पर अकाउंट बनाना होगा और इसमें अपना बैंक अकाउंट नंबर लिंक करना होगा। एक फिक्स डेट पर पिछले महीने का जो भी आपका रेवेन्यू होगा वो आपके बैंक अकाउंट में भेज दिया जाएगा। तो इतनी सारी प्रोसेस होती है, मैंने बेसिक चीज़ें आपको बताई हैं, इन पर काफ़ी डिटेल से चीज़ें बताई जा सकती हैं, काफ़ी टाइम इसमें लग सकता है, इसलिए आपको पेशेंस रखने होंगे। फ़िलहाल अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।